जोतिश शास्त्र में 12 राश्यों का जिक्र होता है बतादें आपको राश्य के अनुसार वेक्ति के सभाब और भविश्य से जुड़ी कई जानकारियां प्राप्त की जा सकती हैं वहीं आज हम अपने इस रुपोर्ट भी बात करने जा रहे हैं इन पाच राश्यों के जिन पर महादेव प्रसन्न हैं महादेव चमकाएंगे इन पाच राश्यों के किस्मत इनको लाग बहुत जादा मिलता हुआ नजर आ रहा है बता दे आपको जो भी भक्त सच्चे मन से महादेव की पूजा करता है वे दिविधान से आराधना उपासना करता है भक्ती भाव रखता है महादेव की भक्ती करता है सच्चे मन से उन पर महादेव की विशेश क्रपा होती है महादेव उनको मंचाहा वर्दान देते हैं बता दें आपको ग्रहों की चाल में परिवर्तन होता रहता है जिसे प्रिशिके जीवन ने तरह के बर्लाव देखने को मिलते है जैसा कि हमने बताया च्रोंतिशास्ट्र में 12 राश्यों का जिक्र होता है बता दें आपको ग्रहों की चाल में परिवर्तन का सीधा प्रभा निवारह राश्यों पर पड़ता है तो बता दें आपको इन पाच राश्यों की किस्मत चमकने वाली है इनको धरलाभ का योग बन रहा है बता दें आपको यदि आप निवेश करना चाहते हैं तो बड़ों से सला लेकर मित्रों से सला मश्वरा करके आप अपने विवेक के निवेश करें मेहनत और लगन के साथ कारे करेंगे तो सफलता जरूर मिलेगी यदि आप किसी कॉमपटिशन आप रतियोगी परिशाओं के तारी कर रहें तो सफलता मिलने का योग बन रहा है यदि आप बिजनस करते हैं तो बिजनस में कोई बड़ी दील होने से धनलाब का योग बन रहा है यदि आप जाब करते हैं तो बता दें आपको बहुत साथ कार पार्च भाग दिशाली राशिया है मिथुझ राशी कर्क राशी कर्णिया राशी तुला राशी औरकुंभर राशी बता दें आपको रुप सैड़्स और रने जगाहों ते शेता आप्स धादे आपको ने पांच राश्यों की किसमत चमंकने वाली मोई बहुत ज्यादा लाब मिलता हुआ नजर आ रहा है नहीं लाब का योग बन रहा है सफलता मिलने का योग बन रहा है जिस भी कारे को करेंगे उसमें इनको सफलता मिलेगे चीचरी फिर से बता जिते हैं ये पांच बाग गिशाली राशिया है पांच बाग गिशाली राशिया है मिथिन राशी करक राशी, कन्या राशी, तुला राशी और कुंबर राशी जामकारी कैसे लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जब लिटाएं एक्स्ट राइने स्पेश्यों कर पाउड